आज की इस वीडियो में हम आपको एक नई वेकेंसी के बारे में बताने वाले हैं ये वेकेंसी है अमीन तथा कानून गो की और यहाँ पे कुल मिला के पद है 6,875 तथा इसके लिए आपकी उम्र सीमा होनी चाहिए 18 से लेके 37 वर्स तो जादे जानकारी के लिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप इस वीडियो को कर दीजे लाइक तथा इसी तरह की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सस्क्राइब करें तो चलिए आपको बताते हैं इस वेकेंसी के बारे में पूरी जानकारी देखिए इस तरह हम इस वेकेंसी के लिए पेज पे आ चुके हैं और सबसे पहले आपको बता दें डेट के बारे में तो ये फारम भरना सुरू हो चुका है 11 मार्च को ही और इसके लिए हमने पहले ही आपको एक वीडियो बना के बता दिया था, हलाकि उस समय फारम भरा नहीं जा रहा था, इसलिए हम फिर से वीडियो रिमाइंड करने के लिए बना रहे हैं, यहाँ पे आप इसका आवेदन कर पाएंगे 1 अपरेल तक, अतलब की फाइनल डेट है एक अपरेल, सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे किसी भी कटेगरी के कंडिडियेट को कोई भी फीस नहीं देना है, और यहाँ पे कई तरह के पद हैं, इस्पेसल सर्वे अमीन, इस्पेसल सर्वे असिस्टेंट सेटलमेंट, आफीसर और इस्पेसल सर्वे कानुन गो तथा special survey color का तो देखा जाए तो यहाँ पे कई तरह के पद हैं और कुल वेकेंसी है लगबग 6800 जिसमें से special survey अमीन को मिलता है 4950 अमीन को मिलता है 550 पद जो special survey assistant settlement officer है 275 पद और जो कानून गो है 550 पद तथा जो color का है इसके लिए 550 पद हैं यह वेकेंसी एक संभिदा की भरती है यहाँ पे आपको इसके educational qualification के बारे में बता दें तो special survey अमीन के लिए आपको diploma होना चाहिए civil में और इसी तरह जो special survey color का है इसके लिए आपको graduate होना चाहिए किसी भी university में और अमीन के लिए आपको आई टी आई होना चाहिए सर्वेयर में तथा special survey assistant settlement officer के लिए आपको bachelor degree होनी चाहिए civil engineering में तो यह हो गया इसके educational qualification के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पे देखिए नीचे जाने पे मिलता है आपको important link यहाँ पे अगर आप इसका आभिधन करना चाहते हैं तो apply online के सामने दीए गए click here पे click करना होगा notification पढ़ना चाहते हैं तो आपको नीचे दीए गए link पे click करना होगा जिब ही आप वहाँ पे click करेंगे इसका notification आपके screen पर आ जाता है लेकिन अगर आप इसका आवेदन करना चाहते हैं apply online के सामने दिये गए click here पे click करते सीधे आप इसके page परोंगे और वहाँ से जाके आप बड़े ही असानी से इसका आवेदन कर पाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबके लिए आपको अलग-अलग आवेदन करना होगा और जो भी पद है और उसके सामने जो भी frequency है इसके सामने दिया जा चुका है तो अगर आप इसके बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो आपको इसका direct link इसी वीडियो के description में और पहले comment box पर मिल जाएगा आप इस वीडियो को लाइक करिए तता इसी तरह की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को subscribe करें Thank you